दोस्तों जैसा कि मेरे डिस्प्ले पर आप एक लोगो देख रहे हैं, अगर इस तरीके का आप लोगो बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगा और आप हंड्रेड परसेंट कहता हूं कि अगर आप एक बार देख लेंगे तो आप सीख जाएंगे इस तरीके से बनाना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो बड़ी हो जाए तो वीडियो कंप्लीट देखेंगे, जब भी आप इसको समझ पाएंगे। जब भी आप अपने pixellab को ओपन करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम टेक्स्ट को लेने वाले हैं, तो यहाँ पे टेक्स्ट हम इसको रिमूव करेंगे और ठीक है, मैंने टी टाइप कर लिया और इसको हम ओके करेंगे। फिर यहाँ पे आपको ए वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे टच करेंगे और इसका जो फॉन्ट है वो हम चेंज करने वाले हैं। तो इसमें फॉन्ट को हम सर्च कर लेंगे। यहाँ पे फॉन्ट में आएंगे और जो भी फॉन्ट आपको लेना है अपने अकॉर्डिंग वो ले सकते हैं। मेरे केस में मैं यहाँ पे अलग एक फॉन्ट लेने वाला हूँ। अगर ये फॉन्ट आप लेना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसको ले सकते हैं। इस तरीके से बड़ा कर लेना है। फिर क्या करना है, इसका एक कॉपी और बनाना है तो ऊपर में आ जाएंगे, इसका एक कॉपी बना देंगे और इसको डबल टच करेंगे। डबल टच करने के बाद इसमें एस करेंगे और इसको हम यहाँ पे ओके कर लेंगे। ठीक है, इस तरीके से आ गया है। आप दोनों को क्या करेंगे, हम यहाँ पे रिलेटिव पोजीशन पे आएंगे और बीच वाले ऑप्शन पे बारी बारी से टच कर लेंगे। एस को भी टच करेंगे और इसमें भी सेम प्रोसीजर करेंगे। ठीक है, अब दोनों का कलर हमें ब्लैक करना है। आपको यहाँ पे जितना भी आपको लेयर वाला ऑप्शन ऊपर मिल जाता है, इस पे टच करेंगे तो साइड में सारे लेयर खुल जाएंगे, जिस लेयर पे भी आप काम कर रहे होंगे। तो इस सारे टेक्स्ट को हमें इमेज में भी कन्वर्ट करना है। इससे पहले मैं इसको ब्लैक कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे पहले टी को सेलेक्ट करता हूँ। टी को मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, कलर हमने यहाँ पे ब्लैक कर लिया, इसको डन कर लिया। फिर यहाँ पे हम एस को सेलेक्ट करेंगे, फिर इसका भी कलर हम यहाँ पे ब्लैक कर लेंगे। ये ब्लैक हो गया है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे टी को सेलेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने टी को सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे प्लस पे जाएंगे या थर्ड नंबर का ऑप्शन है यहाँ पे सर्कल वाला, इस पे जाएंगे। मैं प्लस से ही यहाँ पे आता हूँ और शेप ले लेता हूँ और इसको छोटा करूंगा और यहाँ इसको ब्लैक कर लेंगे। ब्लैक कर लेने में डन करेंगे इसको और हमने इसको टी के साथ मर्ज करना है। तो यहाँ पे सर्कल पे टच करेंगे, नीचे में देखेंगे तो यहाँ पे आपको सिलेक्शन के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं सिलेक्शन में दोनों को सेलेक्ट करता हूँ, टी को और जो मैंने अभी नया लेयर लिया है उसको। यहाँ पे मर्ज को टच करेंगे, फिर ओके कर लेंगे। तो देखेंगे कि टी हमारा जो है कन्वर्ट हो गया है पीएनजी फाइल में। एस के साथ भी यही करने वाले हैं। तो यहाँ फिर से हम प्लस पे आएंगे, प्लस पे जाने के बाद शेप्स पे टच करेंगे और फिर इसको भी हम ब्लैक कर लेते हैं। इसको छोटा करेंगे भैया और इस पे हम ला करके इसको मर्ज करेंगे। इन चीज़ों को बारीकी से देखें क्योंकि ये चीज़ आपको रेगुलर एडिटिंग में करना पड़ेगा। यहाँ पे हम दोनों लेयर को फिर से यहाँ पे टच करेंगे, इसको भी मर्ज कर लेंगे। आप देखेंगे कि दोनों ही मेरा जो है अब टेक्स्ट के बदले अब ये इमेज फॉर्मेट में हो गया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम एस को थोड़ा सा छोटा करेंगे क्योंकि हमें टी के नीचे रखना है इसको। तो थोड़ा सा इसको हम फैलाएंगे, इस तरीके से करना है ताकि हल्का हल्का थोड़ा सा गैप दोनों में दिख जाए ऊपर नीचे, जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है। नीचे से थोड़ा हम छोटा करेंगे इसको, अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जितना पे भी आपको एडजस्टेबल लगता है उतने पे आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। हमने इसको एडजस्ट कर लिया। फिर क्या करेंगे, हम टी पे आएंगे, सर्कल वाले पे, ठीक है। यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद क्या करना है, इसको हमें क्रॉप करना है। क्रॉप पे आना है। क्रॉप पे आने के बाद आपको ये वाला एरिया, नीचे का एरिया लेना है क्योंकि हमें कवर करना है। तो हम यहाँ पे ये एरिया ले लेते हैं। कलर हम यहाँ पे चेंज करेंगे, वाइट कलर करेंगे क्योंकि कलर रिमूव में वाइट कलर ऑटोमेटिक ले लेता है, ठीक है। यहाँ पे इसको हम इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्लस पे आएंगे और इसको जूम कर लेंगे थोड़ा, ठीक है, इस तरीके से जूम कर लेंगे। और यहाँ पे आपको देख लेना है, एक बार इसको हटा करके भी देख लेना है। अगर आपको कंफर्टेबल लगता है कि सब कुछ सही है तो इसको इतने पे एडजस्ट कर लेना है। फिर क्या करेंगे, इसका हम एक लेयर और बनाने वाले हैं, ठीक है। एक लेयर हमने बनाया, फिर इसको क्या करेंगे, ऊपर वाले पे हम सेलेक्ट करेंगे इसको, ठीक है। अगर आपको मूवमेंट करने में दिक्कत हो रहा है तो यहाँ पे आपको पोजीशन का ऑप्शन मिल जाएगा और ये जो पिक्सल्स है इसको कम कर लेना है। हम इसको वन पे रखते हैं और फिर इधर उधर करेंगे तो हल्का हल्का होगा, ठीक है। अगर इसको जितना ज्यादा यहाँ पे आपको नंबर मिलेगा, पिक्सल ऑफ नंबर, वो उतना फास्ट रिमूव होगा, ठीक है। हमने इसको एडजस्ट कर लिया है। इसको बाद क्या करना है, आपको लेयर वाले पे टच करना है और हमने यहाँ पे जितने भी एस टी हैं उसको हमें मर्ज करना है। आपको टी ही जो आपने क्रॉप किया था वो भी आपको टी ही दिखेगा, तो वो चीज आपको ध्यान से रखना है कि कौन सा आपको मर्ज करना है। तो हमें एस के साथ मर्ज करना है, यहाँ पे मर्ज वाले पे टच करेंगे, ओके कर लेंगे और इसको हम डन कर लेंगे। तो आप देखेंगे कि हमारे एस के साथ जो है ना आपको लेयर वाले में व्हाइट दिख ही रहा है, ठीक है। तो इसको हम रिमूव करना है चाहेंगे तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आपको इरेज कलर मिलेगा, इस पे टच करेंगे आप, यहाँ पे जो है इसको ऑन करते ही व्हाइट कलर जो है डिफॉल्टली ले लेता है। टूल रेंज का आपको फुल कर लेना है और यहाँ पे डन कर लेना है। तो आप देखेंगे कि जो हमारा एरिया था वो खत्म हो गया है। फिर इसमें क्या करना है, एक फिर से एक हमें लेयर लेना है। यहाँ पे आएंगे शेप्स में जाने के बाद आपको ब्लैक कर लेना है, ठीक है। इसको भी छोटा करना पड़ेगा। इससे पहले जूम आउट, जूम ने हमने किया था, इसको छोटा कर लेते हैं ताकि हमको काम करने में प्रॉब्लम ना हो। फिर यहाँ से हमको जूम को हटा देते हैं। ये ब्लैक एरिया को हमको एस पे लाना है, इस तरीके से छोटा करेंगे। इसको एस के ऊपर जो है हमें रखना है, एस पे ले आकर के इसको हम इसके बीचों बीच रखेंगे, डन करेंगे और इसको हम साथ में मर्ज करेंगे। तो आप देखेंगे कि जो लेयर में आपको व्हाइट कलर दिख रहा है ना वो रिमूव हो जाएगा। इसको हम मर्ज कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे रिमूव हो गए हैं। अब क्या करना है, आपको दोनों को लॉक करना पड़ेगा ताकि ये मूवमेंट ना करे, क्योंकि जो हमने कट किया है ना वो एकदम एक्यूरेट पोजीशन में बना रहे। तो हमने इस दोनों को लॉक कर दिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद फिर हमें प्लस पे जाना है, शेप्स में जाना है और यहाँ पे हम ट्रेंगल चेंज करने वाले हैं। यहाँ से हम हमने इसको सिलेक्शन किया तो क्रॉप करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर में आना है, क्रॉप का मिल जाएगा। यहाँ से भी इसको रूट कर सकते हैं। जितने भी आपको सीधा दिख रहा है ना इतने एरिया को आपको यहाँ पे क्रॉप कर लेना है। हमने क्रॉप कर लिया, इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा है क्रॉप हो गया है। इसका हमें फिर से कलर चेंज करना है, कलर कौन सा, ब्लैक रखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसको ब्लैक कर लिया है। ब्लैक कर लेने के बाद इसका थोड़ा पोजीशन भी मिलाना है, तो हम लेयर को थोड़ा साइड करते हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, इसका जो पोजीशन है अभी हम मिला लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके एकदम सामने सामने बीचों बीच हमने इसका पोजीशन रखा है।
तो इस तरीके से इसका पोजीशन आप यहाँ पे मिला सकते हैं। इस तरीके से आपको लेना है और इसका एक कॉपी और बनाना है। एक कॉपी बना कर के इसके सामने सामने यानी कि इसके ऊपर आपको रखना है ताकि वो ऊपर वाले टी से आपस में थोड़ा सा गैपिंग रखे। आप जैसा कि देख सकते हैं साइड में कहीं आपको नहीं दिख रहा है, फिर भी आपको थोड़ा सा पोजीशन थोड़ा सा हल्का सा लग रहा है, बट इसका हम पिक्सल थोड़ा कम करेंगे और एक बार मूव कर देंगे। तो आप देखेंगे कि हमारा जो एकदम एक्यूरेट हो गया है। इस दोनों को क्या करेंगे, मर्ज करेंगे, लेयर वाले पे टच करेंगे और यहाँ पे इसको डन कर लेंगे। तो आप देखेंगे कि ब्लैक एरिया हमारा कम्प्लीटली हो गया है। इसका हम क्या करेंगे, फिर से एक लेयर बनाने वाले हैं। तो लेयर में यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और इस लेयर का जो कलर है इसको हम यहाँ पे वाइट करने वाले हैं ताकि इसको हम रिमूव कर सके, जैसा कि आपने हमें देखा था। ठीक है, इसको बीचों बीच रखना होता है। जितना भी बड़ा आपको बॉर्डर चाहिए इसका, इसी हिसाब से आपको कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, फिर से यहाँ पे इस लेयर का एक कॉपी और बना लेना है ताकि हम ऊपर तक इसको कंप्लीट कर सकें। इस तरीके से हमने इसका लेयर कर लिया है। फिर क्या करना है, लेयर को हमें यहाँ पे तीनों लेयर को मर्ज कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे मर्ज कर लिया। उसके बाद क्या करना है, आप इरेज कलर में आपको आना है, इसको इनेबल करना है। व्हाइट कलर बाय डिफॉल्ट ले लेता है। टॉलरेंस को पूरा कंप्लीट कर लेना है और यहाँ पे डन कर लेना है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है हमारा कंप्लीटली क्लियर हो गया है। तो फिर क्या करेंगे, फिर यहाँ पे हम टी को और जो हमारा बॉर्डर बना है उसको एक साथ मर्ज करेंगे। तो हम इनको सेलेक्ट करेंगे टी के साथ पे मर्ज कर लेंगे। देखेंगे कि टी और जो हमने साइड का बॉर्डर बनाया है वो एक साथ जुड़ चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, हम कोई अपना फोटो लगाना चाहते हैं या कोई इमेज लगाना चाहते हैं या कोई कलर वाला जो है स्ट्रक्चर है वो लगाना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। आप अपना फोटो भी इस पर लगा सकते हैं। जितना एरिया में ये बॉर्डर या जितना एरिया में टेक्स्ट लिखा होगा उतना एरिया में आपको अपना फोटो या स्ट्रक्चर वाला कोई इमेज दिखेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर पे आना है, यहाँ पे ब्राउज कर लेना है जो भी इमेज आपको चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैं ब्राउज करने वाला हूँ ये सिल्वर कलर का, यहाँ पे मैं ओके कर लूंगा। इसका कलर मैच करने के लिए फिर से हमें स्ट्रक्चर पर ही टच करना है और यहाँ पे इसको इनेबल कर लेना है। आप देखेंगे कि इसमें जितना भी जैसा भी आपको रखना है उस हिसाब से यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेंगे और डन कर लेंगे। टी को यहाँ पे जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे नीचे की तरफ तो एस ऊपर में आ जाएगा। यहाँ पे छोटा सा आपको दिख रहा है तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम व्हाइट कलर एक बार फिर से लेंगे, थोड़ा सा पे ब्लैक दिख रहा होगा तो यहाँ पे क्या करेंगे व्हाइट ले लेंगे। इस तरीके का आपके साथ अगर होता है तो आप भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मेरे केस में ये यहाँ पे ये थोड़ा सा बच रहा है तो इसके एरिया पे हम जाएंगे। उसके बाद इसको हम व्हाइट ही रखेंगे और एस के साथ इसको मर्ज कर देंगे। एस के साथ मर्ज किया, उसको क्या करना है, रिमूव करना है कलर। तो नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे इरेज कलर पे आना है, फिर से इसको इनेबल करना है। आप देखेंगे कि एकदम कंप्लीटली हट गया है। टॉलरेंस को पूरा कंप्लीट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे एक लेयर लेना है, प्लस में आना है, शेप्स पे जाना है, इसका कलर ब्लैक ही होना चाहिए, व्हाइट नहीं होना चाहिए। और यहाँ एस पे ओवर लेयर कर देंगे इसको और डन करेंगे। डन करने के बाद आपको भी इसको भी क्या करना है, आपको मर्ज कर लेना है।
जैसे ही मर्ज करेंगे ये कम्प्लीटली आपका क्लियर हो जाएगा। फिर एक बार हम इनको जो क्या करेंगे लॉक कर लेते हैं ताकि वो अपने पोजीशन से इधर उधर ना हो। तो यहाँ हमने टी को सेलेक्ट कर लिया है। टी को सेलेक्ट कर लेने के बाद इस पे जो ओवरलेयर करना है उसमें हम स्ट्रक्चर में आएंगे। यहाँ पे जो इमेज आपको चाहिए वो इमेज आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिल्वर कलर का करना है तो मैंने सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। फिर से आपको स्ट्रक्चर पे ही आना है ताकि आप इस सही नहीं लगता है तो इस टूल को दोबारा से यूज़ कर लेंगे। इस तरीके से आपको हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको ओके कर लेना है, फिर एस को सिलेक्ट करना है। फिर इस पे जो है मैं जो भी खुद का फोटो क्यों ना लगाना हो वो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं रेड कलर का लेने वाला हूँ और यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और फिर से मैं स्ट्रक्चर पे ही जाऊँगा आपको, ताकि मैं इसका यूज़ कर सकूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरीके से आप ले सकते हैं। तो जो सही लगता है आपको अपने अकॉर्डिंग वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। और ये ऑलमोस्ट हमारा कंप्लीट हो गया जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो इसके साथ क्या करना है, इसमें आएंगे और स्ट्रोक रख लेते हैं इसका, ठीक है। स्ट्रोक क्योंकि साइड से जो आपको पूरा कवर लग रहा है ना उसको हमें हटाना है, तो यहाँ पे आएंगे और स्ट्रोक रखना है। तो आपको यहाँ पे स्ट्रोक मिल जाएगा, स्ट्रोक इसको इनेबल करेंगे और इसमें आप जो है तीन नंबर या चार नंबर अपने अकॉर्डिंग यहाँ रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे तीन रखने वाला हूँ और इसको ब्लैक कर लूँगा। ब्लैक कर लेने के बाद इसको आप थोड़ा सा करेंगे इस तरीके से, और इसको हमें हटाना है तो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको फिर से एक लेयर लेना है। लेयर लेने के बाद शेप्स में जाना है और कोई भी आप ले सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप ले लेना है और इसको ब्लैक कर लेना है, ठीक है। इसको ब्लैक कर लेंगे। ब्लैक कर लेने के बाद दोनों को मर्ज कर लेना है, एस को और जो हमने अभी लेयर लिया है उसको मर्ज कर लेना है इस तरीके से। फिर आपको यहाँ पे इरेज कलर पे आना है, इसको ब्लैक पे सेलेक्ट करना है, ये टूल लेकर के आपको, ठीक है। इस तरीके से ब्लैक पे जाना है और इसको हटा लेना है, ठीक है। इस तरीके से आपको लेना है और यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको एडजस्ट कर लेना है। हमने इसको उस पर रख लिया है, ठीक है, और इसको हम डन कर लेंगे। उसके बाद क्या करना है, इसको इस तरीके से जो है डन हो गया है, आप दोनों को ही मर्ज कर लेना है, ठीक है, दोनों साथ में मर्ज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसको डन कर लेना है। इस तरीके से आपको कर लेना है, कंप्लीट हो गया है। अगर इसमें आप और भी फंक्शन देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। यहाँ पे थ्री डी शेप्स पे आएंगे, इसको इनेबल करेंगे, ठीक है। इस पर हम क्या करेंगे, इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे डेप्थ जितना आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। यहाँ पे मैं इतना पे रख लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे डार्कनेस पूरा कर लेता हूँ। इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम इतने पे रख लेते हैं 268 पे, ठीक है। लाइट को जिधर जिस एरिया में आपको रखना है, राइट में रखना है, अप में रखना है, उस एरिया से यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं इसका, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है शैडोज के बारे में, तो जो आपको रखना चाहते हैं वो सारा कुछ इसमें से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपको जितना अच्छा लगता है। यहाँ पे शैडो मिलता है, शैडो इनेबल करेंगे और शैडो हम रख लेंगे। तो इसमें मैं बहुत कम रखने वाला हूँ, मैंने यहाँ पे फोर नंबर रखा है। उसके बाद यहाँ पे इम्बॉस आपको देखने को मिलेगा, इसको इनेबल करेंगे। इसको आप जितना पे एडजस्ट करना चाहे कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसका जो लाइट है पूरा रखूंगा, डार्कनेस पूरा रखूंगा। इस तरीके से जो है अब इसमें जो है इंटेंसिटी को कम ज़्यादा करके भी आप देख सकते हैं, जितना पे आपको लगता है कि इतना रखना चाहिए उस हिसाब से आप रख सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा बढ़ा लेता हूँ, मैंने इस तरीके से रख लिया है।
यहाँ पे बैलेंस भी आप देख सकते हैं, जितना पे बैलेंस बनता है उतने पे एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरा कंप्लीटली आप बना सकते हैं। अब बैकग्राउंड चेंज करना है तो आपको यहाँ पे एक लेयर का मिलेगा, लेयर पे टच करेंगे और यहाँ पे फॉर्म गैलरी पे जाएंगे, जहाँ पर भी आपका बैकग्राउंड होगा वहाँ सेलेक्ट करना है और इसको यहाँ पे क्रॉप करके ओके कर लेना है। तो आप देखेंगे कि आपका जो एडिटिंग वाला फाइल था वो कम्प्लीटली हो गया है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि कंप्लीट हो गया है। इसको क्या करेंगे, जूम अभी काफ़ी है क्योंकि हमने पहले जूम किया हुआ था, तो यहाँ पे जूम पे जाएंगे और इसको हम छोटा कर लेंगे, जितना इसका डिफॉल्ट साइज है उतना पे आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हंड्रेड पे आ गया है, इसको हम कर लेंगे। तो इसी तरीके से जो है आप अपने चैनल के लिए या किसी भी सोशल मीडिया के लिए जो है आप अपने सोशल नेटवर्क के लिए जो है इस तरीके का जो है आप लोगो बना सकते हैं बहुत ही कम समय में। अगर इसी तरीके की वीडियो अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन बटन भी दबा ले ताकि इसी तरीके की वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल सके। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।